गोवा मुंबई हाइवे पर दो बड़े हाथसे गुरुवार को हाथसों में 22 की मौत पुलिस ने हाथसों की जांच शुरू की ये तस्वीरें गोवा मुंबई हाइवे पर हुए दो हाथसों की हैं इनमें 22 लोगों की मौत हो गई और 23 से ज़्यादा जखमी है पहला हाथसा गोवा मुंबई हाइवे पर गुरुवार को कनकवली के पास हुआ है यहाँ एक बस ने अपना कंट्रोल खो दिया था जिसके बाद बस पलट गई बस में 36 लोग सवार थे इनमें 13 की मौत हो गई जब की 23 को इलाज के लिए अस्पताल भेजा गया है दूसरा हाथसा मुंबई गोवा हाइवे पर ही सुभा पांच बजे एक कार और ट्रक की टक्कर से हुआ राइगर जिले के रिपोली में हुए हाथसे में 9 लोगों की मौत हो गई है मरने वालों में एक 4 साल की बच्ची भी शामिल है दोनों ही हाथसों की वजह साफ नहीं हो पाई है हाइवे पर हाथसे की जानकारे मिलते ही पुलिस मौके पर पहुची और शव को पोस्ट मौटन के लिए भीज दिया गया है